दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं jaundice बीमारी के बारे में। ये बहुत ही कॉमन बीमारी है, हालांकि वायरल बीमारी होती है। हेपेटाइटिस के कारण jaundice होता है कुछ लोगों में, और कुछ लोगों में अगर स्टोन फंस जाता है कॉमन bile duct में तब भी jaundice होता है। तो अगर स्टोन है तो उसको जब तक हम नहीं निकालेंगे तो jaundice ठीक नहीं होगा। लेकिन अगर ये किसी और कारण से, कुछ कई बार अगर हमने दवाइयाँ ज़्यादा खा ली होती हैं तब भी लीवर पे सूजन आ जाती है या jaundice हो जाता है, या अगर viral infection हो जाता है जिसमें hepatitis A, B, C, E, D इस तरह के जो viral infection है, और ए और बी बहुत ज़्यादा कॉमन है और सी बहुत ज़्यादा कॉमन है, तो अगर इनके कारण jaundice होता है तो हम इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। हालांकि इन्फेक्शन को दूर करना बड़ा मुश्किल होता है। हेपेटाइटिस ए तो क्यूरेबल होता है, बड़ी आसानी से ठीक हो सकता है और उसके कॉम्प्लिकेशंस को हम बड़ी आसानी से रोक सकते हैं। लेकिन हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी थोड़ा मुश्किल होता है, और फिर भी अगर हम इन दवाइयों को इस्तेमाल करते हैं तो उनके कॉम्प्लिकेशंस से अपने आप को आप बचा सकते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों कि वो कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं जिनसे हम अपने लीवर को ख़राब होने से बचा सकते हैं, हेपेटाइटिस को कम कर सकते हैं और फिर से जो हमारा लीवर है वो ठीक से काम करने लगे, वो कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं जिनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों मैं सलाह दूंगा कि अंग्रेज़ी दवाइयों का इसमें बहुत बड़ा रोल नहीं है। हाँ, बहुत सारी हर्बल मेडिसिन्स हैं, होम रेमेडीज़ हैं, Ayurvedic और यूनानी मेडिसिन्स हैं जिनके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं jaundice में या हेपेटाइटिस में। सिंपली आपको अगर आप डायबिटिक नहीं हैं तो मीठा खाएं, गुड़ खाएं, गन्ने के रस का इस्तेमाल करें, इससे भी आप jaundice के लेवल को कम कर लेते हैं। अगर आप डायबिटिक हैं तो आपको फिर मीठा से बचना है क्योंकि आपको डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करके रखना है। उसके अलावा कुछ दवाइयाँ होती हैं जिसमें एक Arq Makoh के नाम की दवाई आती है, इसका 20-20 एम एल सुबह शाम लें। एक arq kasni आता है, इसका 20-20 एम एल सुबह शाम लें। और एक दवाई होती है जिसको हम jawarish tamar hindi के नाम से जानते हैं। तमर का मतलब इमली होती है, तो इमली का एक जवारिश होता है जैसे च्यवनप्राश, उस तरह की दवाई होती है, बड़े अच्छे इसके रिजल्ट आते हैं। इसका 7 ग्राम सुबह शाम आप खाने के बाद खाएं। इसके अलावा एक बड़ी मशहूर दवाई है जिसको Liv 52 के नाम से जाना जाता है। आप Liv 52 टैबलेट का अगर DS है तो एक गोली और अगर नॉर्मल टैबलेट है तो इसका दो दो गोलियां सुबह शाम करीब एक महीने तक खाते रहें। और एक होता है दवाई majoon dabidulward, ये यूनानी की दवाई है, हमदर्द की, रेक्स की, लिमरा की, इन कंपनियों की दवाइयाँ बड़ी आसानी से मिल जाती हैं और बहुत अच्छे इसके रिजल्ट्स हैं jaundice में और हेपेटाइटिस में। इस दवाई का भी 7-7 ग्राम सुबह शाम आप खाने के बाद लगातार खाते रहें। और अगर ये जो मैंने आपको 4 दवाइयों के नाम बताए हैं, इनको अगर आप लगातार एक महीना खा लेते हैं तो आप jaundice को अपने आप ठीक कर लेंगे। हेपेटाइटिस ए तो पूरी तरह ठीक हो ही जाएगा, लेकिन हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी में भी आपके जो लीवर के जो सेल्स हैं जो डैमेज होने वाले थे वो कंट्रोल में रहेंगे और वो फर्दर डैमेज नहीं होंगे और लीवर फेलियर नहीं होगा। और अगर किसी को परिवार में, दोस्तों को किसी को हेपेटाइटिस है तो आप इससे इसका फ़ायदा उठा सकते हैं।
और अगर आपको लगता है कि इस पर आपको और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के आप मुझसे अपने सवालों से ये जानकारी ले भी सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको आपके सवालों के सटीक आंसर करूं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।